Hello, good morning and welcome dear students. मैं हूं केबी सर और आप देख रहे हैं Physics daily Kanhaiya Yadav पे, है ना। तो आज हम लोग बात करेंगे Poisson's रेशियो की। पॉइसन रेशियो क्या होता है, है ना, उससे जुड़े हुए क्वेश्चन। चलिए तो बात करते हैं पॉइसन रेशियो क्या होता है। पॉइसन रेशियो की बात करें बच्चों, Poisson's रेशियो की बात करें तो ये क्या होता है, ये रेशियो होता है किसका, आ, इसको मैं सिग्मा से दिखाता हूं, है ना। और ये होता है रेशियो ऑफ किसका, lateral strain, lateral strain, lateral strain, इसको lateral strain to longitudinal strain का। ओके, पॉइसन रेशियो, रेशियो होता है lateral strain to longitudinal, longitudinal strain का, है ना। तो ये इन दोनों का जो रेशियो होता है उसी को अपन लोग, हम लोग क्या बोलते हैं, पॉइसन रेशियो बोलते हैं, ठीक है ना। इसको हम लोग सिग्मा से दिखाते हैं। अब बात करते हैं कि भाई लैटरल स्ट्रेन क्या होता है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन क्या होता है, ये बातें समझना है आपको। जैसे बच्चों समझो, अगर मैं कोई एक वायर लेता हूं या फिर मैं एक बार लेता हूं, ठीक है ना, एक बार लेता हूं मैं जिसका लेंथ एल हो, जिसका लेंथ एल हो, ओके, कैपिटल एल मान लेता हूं मैं, लेंथ कैपिटल एल है and cross sectional area A हो एंड रेडियस इसका जो है वो क्या हो, आर हो, ठीक है। इसमें मैंने क्या करा, फोर्स लगाया, ठीक है, फोर्स लगाया। फोर्स लगाने के बाद क्या होगा भाई, फोर्स लगाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है इसका लेंथ चेंज होगा, मतलब इसका लेंथ जो होगा वो बढ़ेगा, लेंथ इसका चेंज हुआ, वो एल प्लस डेल एल से बढ़ा, बट इसका रेडियस क्या हुआ, वो तो घट रहा है ना, तो रेडियस क्या होगा, आर माइनस डेल आर से उतने से ही घट जाएगा। अब एक चीज देखो बच्चों, लैटरल स्ट्रेन क्या होता है, जब हम स्ट्रेन की बात करते हैं और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन की बात करते हैं तो लॉन्गिट्यूडनल में देखो क्या बढ़ रहा है, लेंथ बढ़ रहा है, और इसमें क्या हो, लैटरल स्ट्रेन में क्या हो रहा है, रेडियस घट रही है। तो लैटरल स्ट्रेन को हम लोग लिखेंगे क्या कि लैटरल स्ट्रेन, लैटरल स्ट्रेन क्या होगा भाई, लैटरल स्ट्रेन होगा change in radius by the original radius. Okay, तो change in, change in radius by क्या, ओरिजिनल, ओरिजिनल रेडियस जो पहले था, या फिर मैं इसको क्या लिख सकता हूं, डेल आर बाई आर, या फिर मैं इसको क्या लिख सकता हूं, minus D R by R, ये बात मैं लिख सकता हूं, है ना। माइनस क्यों लिया मैंने, माइनस क्यों लिया, इसलिए क्योंकि ये घट रहा है और ये क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, लेंथ क्या हो रहा है बच्चों, वो बढ़ रहा है। और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन क्या होता है, अगर हम लोग बात करें लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन की, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन की, तो ये होता है रेशियो ऑफ क्या, change in length, change in length by original length के, ओके, है ना। तो अब ये दोनों वैल्यू को मैं अगर पॉइसन रेशियो में रखूं तो देखिए क्या मिल रहा है हमको, हमको मिल रहा है पॉइसन रेशियो सिग्मा से हम डिनोट करते हैं, तो सिग्मा इक्वल टू कितना हो जाएगा बच्चों, लैटरल स्ट्रेन Minus D R by R by कितना, minus D L by, sorry plus D L by L, या फिर मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ del R by R by कितना, डेल एल बाई एल, या फिर मैं क्या लिख सकता हूँ इसको, इसको लिख सकता हूँ बच्चों सिग्मा इक्वल टू कितना, del R by R into del L by L, L को ऊपर ले जाओ, तो ये आपका एक रेशियो आया। अब इससे जुड़ी हुई एक क्वेश्चन आगे हम लोग करेंगे अभी, है ना। तो ये आ गया आपका Poisson ratio del R by R into L by del L, है ना। चलिए अब एक बात और समझिए, जो इसका प्रैक्टिकल वैल्यू होता है, जो इसकी प्रैक्टिकल वैल्यू होती है और थ्योरेटिकल वैल्यू कितनी होती है, इसका जो प्रैक्टिकल वैल्यू होता है बच्चों होता है माइनस वन से लेकर के जीरो पॉइंट फाइव तक, ये हमारी प्रैक्टिकल वैल्यू है, ठीक है ना। प्रैक्टिकल नहीं थ्योरेटिकल वैल्यू बच्चों, ये, ये हमारी थ्योरेटिकल वैल्यू है, थ्योरेटिकल वैल्यू है, ओके। बट जो प्रैक्टिकल वैल्यू है वो कितना होता है, जरा उसको लिख लेते हैं, वो होता है जीरो से लेकर के, जीरो पॉइंट फाइव तक, और ये जो वैल्यू होती है वो प्रैक्टिकल वैल्यू है, है ना, पॉइसन रेशियो का। तो ये एक बात आपने समझ में आया, प्रैक्टिकल वैल्यू। तो एक बात आपने समझ, आपको समझ में आया कि जो पॉइसन रेशियो होता है वो क्या होता है, ratio of lateral strain to longitudinal strain. Lateral strain क्या होता है, लेटरल स्ट्रेन होता है change in ratio of change in radius by क्या, ओरिजिनल रेडियस। और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन क्या होता है, change in length, ratio of change in length to original length, है ना। तो ये थी पॉइसन रेशियो पे इतनी बातें। और इसका जो प्रैक्टिकल वैल्यू है वो जीरो पॉइंट जीरो से जीरो पॉइंट फाइव के बीच में लाई करता है, एंड इसका जो थ्योरेटिकल वैल्यू है वो माइनस वन से लेकर जीरो पॉइंट फाइव के बीच में लाई करता है, ओके। और, अ, इसको कैसे निकालते हैं, मैंने रख दिया value del R by R into del L by L है। तो ये इसका इतनी सी कहानी थी किसकी, पॉइसन रेशियो की। इसको नोट करिए, आगे बढ़ते हैं, इस पे एक छोटा सा क्वेश्चन करने थे हम लोग, है ना। तो नोट करो फटाफट, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> चलो बच्चों जल्दी से नोट करो और फिर हम लोग फटाफट आगे बढ़ लेते हैं। ओके, तो ये बात आपको समझ में आया कि लेटरल स्ट्रेन से और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन का जो रेशियो होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पॉइसन रेशियो बोलते हैं, है ना। <clears throat> चलिए इसको मैं हटा दूं। अब इस पे एक छोटा सा क्वेश्चन कर लेते हैं। पॉइसन रेशियो क्या होता है भाई, वो रेशियो होता है कैसा, लेटरल स्ट्रेन से लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस का, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल नहीं बच्चों, देखो लेटरल स्ट्रेन से लॉन्गिट्यूडनल, सॉरी लेटरल स्ट्रेन से लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन का जो रेशियो होता है वही हमारा क्या होता है, पॉइसन रेशियो, जिसकी, अ, जिसको मैं सिग्मा से दिखाता हूँ, जिसकी वैल्यू जो होती है प्रैक्टिकल वैल्यू जीरो से लेके जीरो पॉइंट फाइव के बीच में लाई करती है। इस पे क्वेश्चन करते हैं। एक रॉड है बच्चों, एक रॉड है, उससे एक ब्लॉक जिसका मास एम है उसको लटका दिया गया, ओके। अब इस रॉड का थोड़ा सा देख लेते हैं भाई, लेंथ एल है, और यंग मॉडुलस वाई है, है ना, क्रॉस सेक्शनल एरिया ए है, पॉइसन रेशियो सिग्मा है। तो आपको बताना है क्या कैलकुलेट करना है, कैलकुलेट करना है आपको calculate fractional change, fractional change in rod. Okay, ये आपको निकालना है, है ना। <clears throat> तो इसके पहले याद करो बच्चों, जब भी हम लोग बात करते थे इसमें रॉड की, तो हम लोगों ने कसम खाई थी कि रॉड को हम लोग क्या मान लेंगे, रॉड को हम लोग मान लेंगे क्या, एक स्प्रिंग। तो स्प्रिंग मान के लगाएँगे क्वेश्चन को। चलिए स्प्रिंग मान के लगाइए वही, इसको मैंने मान लिया क्या, स्प्रिंग मान लिया, स्प्रिंग मान लिया, इसमें लॉन्गेशन हुआ, फोर्स लगा एम जी, एम है तो एम जी नीचे की तरफ लगेगा एंड के एक्स ऊपर की तरफ लगेगा। यहाँ पे अगर ये बैलेंस है तो मैं क्या लिख सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ क्या कि के एक्स इक्वल टू कितना बच्चों, एम जी। ये बात मैं लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ, बोलो। हाँ, तो मैं यहाँ से क्या लिख सकता हूँ, के एक्स इक्वल टू एम जी, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, एक्स इक्वल टू लिख सकता हूँ एम जी बाई के। ओके, है कि नहीं, बोलो। तो ये बात मैं लिख सकता हूँ। ओके, और के की वैल्यू मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे के की वैल्यू मैं क्या लिख सकता हूँ, के इक्वल टू लिख सकता हूँ वाई ए बाई एल। ये बात मैं लिख सकता हूँ ना, तो यहाँ पे लिख दूँ मैं के की जगह पे, तो ये हो गया x equal to M G by क्या, वाई ए बाई एल, तो एल ऊपर चला गया, M G L by Y A आ गया, है ना। या फिर मैं एक चीज और लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ X by L equal to M G by Y A. ये बातें आपको याद रखना है। अभी देखो इसकी वैल्यू हम लोग कैसे निकालते हैं। ओके, तो अब हम लोग आते हैं calculation of fractional change in rod. तो हम लोग क्या लिख सकते हैं भाई, हम लोग लिख सकते हैं पॉइसन रेशियो इक्वल टू कितना, हम लोग क्या बोले थे, क्या लेटरल स्ट्रेन वो कितना होता था, वो होता था del R by R by क्या, del L by L, longitudinal strain. Okay, चलिए, और मैं क्या लिख सकता हूं, और मैं क्या लिख सकता हूं बच्चों, मैं लिख सकता हूं यहाँ पे देखो, मैं लिख सकता हूं क्या, अच्छा डेल एल को मैं एक्स लिखूँगा, डेल एल को मैं क्या लिखूँगा एक्स, और ये मुझे निकालना है, ठीक है ना, फ्रैक्शनल चेंज इन रॉड निकालना अपने को, ठीक है। तो क्या हो जाएगा भाई, चलो तो सिग्मा इक्वल टू हो जाएगा डेल आर बाई आर, और डेल एल को, डेल एल को मैं लिख रहा हूं कितना एक्स, तो मैं क्या लिख सकता हूं एक्स बाई एल, है कि नहीं बोलो। और अपने को क्या निकालना है, डेल आर बाई आर निकालना है, है ना। चलो तो मैं क्या लिख सकता हूं बच्चों, इसको मैं हटा देता हूं और इसका मल्टीप्लाई इधर कर लो, इसको इधर लाओ तो कितना आ जाएगा del R by R equal to क्या, Poisson ratio into X by L. अब एक चीज देखो बच्चों, जो मैं कह रहा था, यहाँ से एक्स बाई एल की वैल्यू यहाँ पे डाल दो तो आपको मिल जाएगी क्या फ्रैक्शनल चेंज हुआ है, तो कितना आ गया del R by R equal to Poisson ratio into X by L की वैल्यू कितनी, एम जी। इसको स्मॉल मानो कैपिटल मानो कोई दिक्कत नहीं बच्चों, कोई एक मान लो, है ना। तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे भी कैपिटल है, ये सब कैपिटल है, ओके स्मॉल मत समझना, कैपिटल एम जी बाई क्या वाई ए, यही तो हुआ, Y A. तो ये आप क्या आ गया डेल आर बाई आर का रेशियो। तो ये आ गया आपका फ्रैक्शनल चेंज, ये Poisson ratio sigma M G by Y A. तो इस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, एक बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन पॉइसन रेशियो पे था, इसको नोट कर लेना है और इससे जुड़े हुए सारे क्वेश्चन जाके घर पे करना बच्चों, नोट कर लीजिए, आगे बढ़ते हैं। ओके <clears throat> चलो, तो ये बातें मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा, है ना, नोट करिए फटाफट। ओके, अब यहाँ पे तो एक रॉड था, है ना, उसके साथ एक ब्लॉक जुड़ा हुआ था। ऐसा हो सकता है कि दो रॉड हो, है ना, अलग-अलग ब्लॉक हो, तो उसमें भी आप निकाल लोगे, है ना, एक्स बाई एल निकालो, वैल्यू डाल दो, आंसर मिल जाएगा आपको। चलिए ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की तरफ।